एनडीए में है कि कहाँ है? नहीं, अभी हम लोग संगठन भाई कब तक संगठन मजबूत बनाओगे? 2024-25 आ जाएगा तभी भी आप संगठन को लेके चलेंगे। जिस जगह के आप सांसद हैं वहाँ पे आप अगर वहाँ पे नहीं जाइएगा तो कहाँ से होगा? उनके पार्टी के सारे नेताओं को पता है कि भाई क्या गलत है क्या सही। लेकिन मैंने आपको जैसे कहा था ना, राजा बाबू को कोई बोलेंगे नहीं ना।
chirag paswan, chirag paswan.
पांचों सांसद, छठा सांसद तो चिराग जी खुद है, ये अलग बात है वो घर से बागी होके अलग काम कर रहे हैं, लेकिन सांसद तो वो हमारे ऑनरेबल मिनिस्टर के ही है ना। pashupati paras जी क्यों जाएंगे? He is a minister. सबसे बड़ी बात, chirag paswan जी को बीजेपी प्रोजेक्ट करी as a star face. Once upon a time hero is always hero, ये आप मानते कि नहीं मानते? उनके चेहरे को बीजेपी बेचने का काम कर रही है बहुत स्मार्टली। सीएम बनने के लिए बहुत कुछ उनको झेलना पड़ेगा और अभी फिलहाल वो भी लर्निंग फेज पे है। जैसे बहुत सारे लोग बोल रहे हैं ना, यहाँ पे ट्रेनिंग लेके निकल जाते हैं, वो भी बिहार आ रहे हैं तो सिर्फ ट्रेनिंग लेने के लिए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं आपके साथ रूपम। बिहार विधानसभा सत्र शुरू है और फिर इधर आप देख ही रहे हैं कि ईडी और सीबीआई लगातार लालू प्रसाद यादव के घर और उनके जितने भी रिश्तेदार हैं उनके यहाँ लगातार वो जा रही है। और ऐसे में शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर सिंह का एक बार फिर से रामचरितमानस पर बयान सदन में ही। चलिए इसी मुद्दे पर बात करने के लिए राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के प्रवक्ता आज हमारे साथ देवजानी मित्रा हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। हम इन्हीं से बात करते हैं कि देवजानी जी, जिस तरह से सदन में जो बातें हो रही है, फिर से रामचरितमानस को लेकर एक बार मुद्दा फिर इसको बनाया गया है, क्या कहेंगे आप इस पे?
देखिए, ऑनेस्टली बताएं, एजुकेशन मिनिस्टर का काम होता है पहले जो उनके कार्यकाल में जो चीज़ें करनी चाहिए, चाहे वो आपके सेवेंथ फेज़ की जो टीचर की बहाली हो, बीपीएससी हो, बीएसएससी हो, या फिर माध्यमिक, या फिर आपके उनकी जो ग्रेजुएशन डिग्री जो एक टाइम पे जो हम लोगों ने जब पढ़ाई किया था भाई, तीन साल की डिग्री तीन साल में मिली थी।
हम्म।
यहाँ पे आप सोचिए कि यूथ का करियर स्टेक में है, बहुत सारे लोगों का तो ऐसा है कि भाई उनका उम्र ही क्रॉस हो गया है एज अ टीचर नौकरी में। तो आपको जब भी सवाल किया जाता है आप तब तुरंत उसको उठा के आप धार्मिक पे लेके चले जाते हो। बात बहुत सिंपल है, अभी आरजेडी में चल रहा है डामाडोल, उनके सो कॉल्ड सुप्रीमो के घर, ऑनरेबल डेप्यूटी सीएम के घर इतना रेट पड़े, इतना रेट पड़े कि उनको बहुत अच्छा से पता है कि भाई अभी हम लोग ना इधर के ना उधर के।
अच्छा।
और कल पंद्रह मार्च हम सबको पता है कि कल पेशी होनी है और बहुत सारी चीज़ें सामने आ जाएंगी। उस वक्त आरजेडी का इस टाइप का बयान देने का मतलब बहुत सिंपल है कि फिर से एक सांप्रदायिकता, एक आ, क्या कहते हैं, रिलीजियस को लेके चीज़ों को दिमाग ख़राब करना। डेफिनेटली हम सब हमारे धर्म को लेके, जात को लेके बहुत इमोशनल होता है। हम लोग कोई भी बात अपने धर्म के अगेंस्ट में सुनना नहीं चाहेंगे। जैसे कि आप में चौदह करोड़ में से जितनी भी हमारे हिंदू भाई बंधु हैं, सब लोग हम लोग रामचरितमानस के तुलसीदास जी के कथन को सुन के ही बड़े हुए हैं, ऐसा नहीं कि कोई नहीं सुने। तो आप उस पर जब चोट पहुंचाते हो तो कहीं ना कहीं आप हमारे विचारधारा, हमारे सोच, हमारे रिलीजन पे चोट पहुंचाते हो। और अभी आलम यह है कि अब भैया आपने जिनके साथ महागठबंधन किया था उन्हीं के पार्टी के डॉक्टर संजीव ने उनको गंवार बोला है। तो कहीं ना कहीं ये उनके ऊपर एक क्या कहते हैं क्वेश्चन मार्क है कि एजुकेशन मिनिस्टर का एजुकेशन का जो कार्यकाल में जो आपको जो दिया गया वो आप काम नहीं करो, लेकिन आप बात करो धर्म ग्रंथ की। तो मुझे ऐसा लगता है कि वो पार्ट टाइम में जाके, जैसे आजकल बहुत सारे क्या कहते हैं बाबा बड़े फेमस हो रहे हैं, छू देने पर मंत्र हो जा रहा है, छू देने पर आपकी बीमारी दूर हो जा रहे हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं।
बागेश्वर बाबा।
तो भाई उनको भी अलग से एक ऐसा ही कुछ खेमा खोल लेना चाहिए पार्ट टाइम में, ताकि लोग ये बोले कि चलिए भाई उनसे एजुकेशन मिनिस्ट्री संभाली नहीं गई तो वो बाबा चंद्रशेखर जी बन गए। तो मुझे तो लगता है उनके लिए राइट टाइम पे राइट मूव है, क्योंकि जैसे ही कल पेशी होगी और कोर्ट की जो आपकी आदेश होगी उसके बाद तो आरजेडी खेमे में तो हलचल मचना तय है।
देवजानी जी, जब कोई सत्र शुरू होता है तो उन मुद्दों पर ध्यान केंद्रित किया जाता है कि जो काम नहीं हुआ है उन मुद्दों को सामने लाया जाता है।
जी।
लेकिन यहाँ पर देखा जा रहा है कि कल से फिर से ये जो इसकी शुरुआत हुई है, कल ईडी और सीबीआई में बहस ये हुआ और आज शिक्षा मंत्री रामचरितमानस को लेकर कहीं डंडे जो खाए जा रहा खा रहा है बच्चे, उस पर तो ये कुछ कह नहीं रहे हैं।
देखिए, अभी ये लोग कोई बात ही नहीं करेंगे। बात इसलिए भी नहीं करेंगे कि कहीं ना कहीं उनको डर है कि जितना दिन हमारे कार्यकाल में जो चीज़ें हमें करनी थी वो हम कर नहीं पाए, ऐसे करके वो लोग ये साल के आखिर कर देंगे। और हम सबको पता है कि 2024-25 कितना बड़ा एक बने, समझ लीजिए कि बिहार के विकास के लिए कितना बड़ा समय है, और हम सब जानते हैं कि इलेक्शन का समय है। तो वो लोग इन सारी चीज़ों को दिखा के एक इमोशनल वोट बैंक पाना चाहते हैं। जैसे कि हमेशा वो दावा करते हैं A to Z party, A to Z party. जो ए टू जेड पार्टी होगी उनका सोच भी ए टू जेड होगा, ना वो धर्म की बात करेंगे ना जात की बात करेंगे। लेकिन वो सारी बातें उनके में इसलिए हो रही बातों से भटकाने के लिए, क्योंकि उनके पास इस वक्त आप जो भी सवाल करेंगे, जो काम आपने चार साल में नहीं किया, जो काम आपने साल भर में नहीं किया, वो आप पाँच महीने में आप कैसे कर लीजिएगा। तो कहीं ना कहीं उनकी पूरी जो आपकी महागठबंधन की सरकार है वो पूरे संकट में, और वो सबको दिख रहा है, उनको भी दिख रहा है। लेकिन कहते हैं ना कि भाई इतने भी कोई मतलब सच नहीं बोल देते कि भाई हाँ भाई मेरे से गलती हुई, बहुत टफ है बोलना और बहुत कम लोग इस चीज़ को बोल पाते। तो कहीं ना कहीं वो टसल है, अंदर का डर है और भय है, या फिर एक समझिए घबराहट है, ये सारी चीज़ों को मिला जुला कर कुछ नहीं तो आज देखिए कि सदन में वो रामचरितमानस का बुक लेके ही चले गए। तो भैया जिस किताब के वजह से आपको मिनिस्ट्री मिली थी उसके बारे में काम आपने क्यों नहीं किया? आपको तो धर्म की मिनिस्ट्री नहीं दी गई थी कि आप उस पर आप ये करें। तो कहीं ना कहीं ये सिर्फ बातों से, मुद्दों से भटका के अगेन बिहार के विकास के अगेंस्ट, बिहार के विकास के विरुद्ध और यूथ सेंट्रिक बात नहीं करना ही इस गठबंधन, इस महागठबंधन की मेन लक्ष्य है और जिसमें डेफिनेटली 200% जिम्मेदार आरजेडी के जीतने क्योंकि उनको कोई मतलब ही नहीं है। ऐसे भी भाई उनके जब आप बात करेंगे आपको बिल्कुल शालीनता नज़र नहीं आएगी, तो जब ऐसे भी बात करने में ढंग नहीं आता है तो सदन में कहाँ से करेंगे।
देखिए, महागठबंधन पे तो आपने सवाल कर दिया कि उन लोगों, उन लोग, वो लोग कोई काम नहीं करते हैं।
जी।
chirag paswan की पार्टी पे भी आपने सवाल कर दिया कि वो भी कुछ काम नहीं करते हैं, बस दिल्ली में ही रहते हैं। दिल्ली में उनकी राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक आज है, कहीं पार्टी को मजबूत करने के लिए ही वहां पर ये बैठकें की जा रही है।
अच्छा, एक बात बताइए, एक बात बताइए, आप कब तक पार्टी मजबूत की? आप जब भी सवाल, जब मैं वहाँ पे प्रवक्ता थी, अच्छा आप एनडीए में है कि कहाँ है? नहीं अभी हम लोग संगठन में, भाई कब तक संगठन मजबूत बनाओगे? 2024-25 आ जाएगा तभी भी आप संगठन को लेके चलेंगे। जिस जगह के आप सांसद हैं वहाँ पे आप अगर वहाँ पे नहीं जाइएगा तो कहाँ से होगा? रही बात मेरे जाने की, अगर मेरे नेता ही 365 दिन में अगर हर महीना एक बार जाके अचानक से स्कूल में घुस के बच्चों को पढ़ाने लग जाएंगे, अचानक से किसी में के घर पे जाके ये दिखाएंगे कि मैं बहुत सोच रहा हूँ, तो हमने तो उन्हीं से सीखा है कि बिना गए अगर राजनीति होती है और अगर, अगर आप यही दिखाना चाहते हो, और अगर रही बात की 600 किलोमीटर 500 किलोमीटर चलने की बात, सबसे पहले तो आप भैया पैदल नहीं चल रहे हो, और अगर चलने की बात है तो बुरा मत मानिएगा, चाहे वो बस ड्राइवर ट्रक ड्राइवर रोज माइल्स पे माइल्स पंद्रह हज़ार बीस हज़ार किलोमीटर चलते जो ट्रांसपोर्टर है, तब तो उनको भी सीएम बना देना चाहिए। बात सही कीजिए, उन उनके पार्टी के सारे नेताओं को पता है कि भाई क्या गलत है क्या सही। लेकिन मैंने आपको जैसे कहा था ना, राजा बाबू को कोई बोलेंगे नहीं ना।
chirag paswan, chirag पासवान तो पहुंच भी रहे हैं, लेकिन आपको क्या लग रहा है pashupati paras के यहाँ से कितने लोग पहुंच रहे हैं?
सबसे बड़ी बात Pashupati, I have an answer, I I have an answer.
चाहे कुर्नी बीघा के ले ले या मोकामा को ले ले,
Pashupati Paras ji जिस चीज़ की मिनिस्ट्री अभी संभाल रहे हैं, हम सब जानते हैं, चाहे वो झारखंड में आपके अभी जो ऑनरेबल पीएम के थ्रू जो अभी जो नौकरियां बांटी गई वो खुद जाके किए, उसके अलावा अभी आपके आरा में जो अभी आपका फूड पार्क का जो मौफी का जो आपका इवेंट था वहाँ पे वो खुद गए, उसके अलावा अभी वो गुयाना गए, दुबई गए, उनको जो कार्यभार दिया गया वो वो करे। उनके अलावा पांच जो सांसद, छठा सांसद तो चिराग जी खुद है, ये अलग बात है वो घर से बागी होके अलग काम कर रहे हैं, लेकिन सांसद तो वो हमारे ऑनरेबल मिनिस्टर के ही है ना, वो तो अलग से तो सदन में सदन में उनको एंट्री कहाँ से मिली? Because he is a छः सांसद में पांच सांसद हमारे साथ है, एक वो अकेले छट के चले गए और अभी वो डायरेक्टली जमुई से लड़ने के लिए भी तैयार नहीं है। बात करने पर बात घुमाने से काम नहीं चलेगा। हम तो एनडीए के साथ हैं ही, हम तो चाहते वो एनडीए में आए, लेकिन काम करे भाई।
लेकिन उपचुनाव वगैरह जो भी हुआ था तो वहां पर chirag paswan तो वहां पर समर्थन के लिए हर जगह गए थे।
जी chirag paswan, मैं नहीं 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 भाई, हम लोग बिल्कुल बिल्कुल मैं मान रही हूँ।
आप भी मानी थी कि उनकी जाने की वजह से बीजेपी जीती है, लेकिन pashupati paras तो नहीं वहां पहुंचे थे, इनके तरफ से कोई भी नहीं पहुंचे थे।
pashupati paras जी क्यों, pashupati paras जी क्यों जाएंगे? He is a minister. सबसे बड़ी बात, chirag paswan जी को बीजेपी प्रोजेक्ट करी एज अ स्टार फेस। आप देखे होंगे हर बार, अभी इलेक्शन आने दीजिए, हर वो पार्टी हर वो काम करेंगे। अगर लाना पड़े शाहरुख खान को तो शाहरुख खान को भी लेके ऐसे ऐसे करके हाथ घुमा के वोट लेंगे, क्योंकि लोग इमोशनली कनेक्ट होते हैं। Once upon a time hero is always hero, ये आप मानते हैं कि नहीं मानते? वंस कभी अगर कोई हीरो था तो हमेशा हीरो रहता है। तो उनका चेहरे को बिका के, उनके चेहरे को बीजेपी बेचने का काम कर रही है बहुत स्मार्टली। और ये मैं दाद देती हूँ हमारे ऑनरेबल पीएम की, हम हम दाद देते हैं अमित शाह जी की, हम दाद देते हैं उन सारे लीडरों की, आपको बहुत अच्छा से पता है। और जब आपको चैलेंज बीजेपी दे ही रही है कि आप सांसद हैं, कहाँ के हैं, जमुई के, जमुई में जाइए, लड़िए, वहाँ पे बैठ जाइए। अरे कौन नहीं चाहता, हम तो चाहते हुए एनडीए। उस दिन में ऑनरेबल हमारे मिनिस्टर साहब भी बोले कि हम तो चाहते हैं कि भाई वो एनडीए में आए, वो काम करे, हमारे पार्टी में उनका विलय नहीं होगा, वो क्लियर है, क्योंकि घर से वो निकले थे, हम लोग उनको नहीं जाने के लिए बोले थे।
लेकिन लोग तो ये भी कह रहे हैं कि अब pashupati paras की पार्टी में उतना दम नहीं रहा।
लोग अरे भाई दम रहे नहीं रहे, ये तो लोग इसलिए बता रहे क्योंकि हम लोग ताम झाम पे बिलीव नहीं करते, हम लोग काम पे बिलीव करते हैं। आप जाके देखिए अभी फूड प्रोसेसिंग में इतना काम अभी हो रहा है और होने वाला है पूरे देश भर में, वो आप लोग को अप्रैल से पता चलेगा, क्योंकि मैं खुद उस पर अभी ध्यान देने वाली हूँ। खुद हम उसको लेके बात करेंगे और हम लोग रोजगार पे फोकस करें।
एक सवाल और है आपसे, एक सवाल और है आपसे, जिस तरह से एनडीए की बात हम लोग कर रहे हैं, chirag paswan की पार्टी समर्थन दे रही है, आप लोग एनडीए में हैं, अगर chirag paswan वो एनडीए में पहुंच जाते हैं, अभी तो आप लोगों का ये हाल है, दोनों पार्टियां मतलब चाचा भतीजे की लड़ाई हो रही है, जब दोनों एक दूसरे के साथ में चले आएंगे तब क्या हाल होगा?
रूपा, हाँ बिल्कुल बिल्कुल जी, मेरा कोई हाल खराब नहीं होगा। आई मैं हमेशा बिहार के विकास के फॉर्म में बोली हूँ, मैं हमेशा सही चीज़ों को सामने लाई।
गठबंधन में सुधाकर सिंह बोल रहे हैं ना नीतीश कुमार के खिलाफ, आप लोग भी एनडीए में आ जाइएगा, फिर भी तो बोलते ही रहिएगा।
उस वक्त मैं नहीं, देखिए मेरा मुद्दा chirag paswan के खिलाफ बोलना नहीं है। मेरा बात बहुत सिंपल है कि मैं जिनको देख के पार्टी में गई थी वो चीज़ें मुझे वहाँ पे नहीं मिली। I am sure कि ये रियलिटी चेक उनको भी मिलना चाहिए। अरे सर आप में पोटेंशियल है, आप देखने में अच्छे हो, लोग आपको प्यार करते हैं, आप काम क्यों नहीं करते हो? उनको मैं बार बार बोली रूपम आप मेरा संदेश उन तक पहुंचा दीजिएगा। वो तो कुछ दिनों में शायद पटना अभी फिर आएंगे, चार चार दिन के क्या कहते हैं टूर पे। आप उनसे बात करके बोलिए कि आपको पूरे बिहार की जनता बोल रही है कि आप बिहार में रह के काम कीजिए, बीस दिन रह के काम करिए ना, तब हम बा, बात करेंगे। और रही बात उनको सपोर्ट करने नहीं करने की, मैं इतना सा छोटा सा उनके वहाँ पे प्रवक्ता थी, आज भी मैं इतना सा राष्ट्रीय प्रवक्ता हूँ, उस मेरे आने जाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन उनके जाने आने से अगर जनता को फ़र्क पड़ता है तो उनको जनता के बारे में सोचना चाहिए, ना कि अपने बारे में। और सीएम बनने के लिए बहुत कुछ उनको झेलना पड़ेगा, और अभी फ़िलहाल वो भी लर्निंग फेज पे है। जैसे बहुत सारे लोग बोल रहे हैं ना यहाँ पे ट्रेनिंग लेके निकल जाते, वो भी बिहार आ रहे हैं तो सिर्फ ट्रेनिंग लेने के लिए। मैं आपको ये भी बोल देती हूँ।
तो आपने सुना चंद्रशेखर सिंह का बयान जिसपे वो रामचरितमानस का पीछा ही नहीं छोड़ रहे हैं, सदन में भी फिर रामचरितमानस को लेके चले गए हैं और उसी पे टिप्पणी दे रहे हैं। pashupati paras के यहाँ से भी जवाब आपने सुन लिया कि कोई काम नहीं करता है। यहाँ तक कि chirag paswan को भी इन्होंने अपने लपेटे में ले लिया है। कह रहे हैं कि chirag paswan भी कोई काम नहीं करते हैं, बस दिल्ली में ही बसे रहते हैं, यहाँ आकर 20 दिन रहकर तो दिखाए। बार बार देवयानी मित्रा यही कह रही है। चलिए अभी के लिए इतना ही, बने रहे आप Live Bihar के साथ। धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।